Hello guys, welcome back to my new video. में बात करेंगे हम BANK NIFTY के बारे में कि किस तरीके से आप प्लान कर सकते हैं फ्राइडे के लिए, बिकॉज कल हमारे मार्केट का हॉलीडे है। सबसे इम्पोर्टेंट, मार्केट आज बिल्कुल भी अच्छा नहीं था, लेकिन उसके बाद भी हमने कुछ स्कैल्प दिए अपने मेंबर्स को, जो आप देख सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, फ्री है, आप जाके ज्वाइन कर लीजिए। इधर मैं सब कुछ अपडेट देता हूँ आप लोगों को। तो मॉर्निंग में एक स्कैल्प दिया था हमने BANK NIFTY में साढ़े नौ बजे, forty eight thousand six hundred का कॉल, टू एट्टी फाइव के ऊपर एंट्री थी। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सौ पॉइंट का मूव आया था इस वाले स्कैल्प में। सेकंड एंट्री हमने कराई है nine forty six, nine fifty one पे देखो, टू एट्टी एट पे एंट्री थी, तीन सौ पच्चीस का हाई मारा है। उसके बाद हमने एक और एंट्री कराई साढ़े दस बजे टू सिक्सटी सिक्स पे, जहाँ सत्तर पॉइंट का मूव मिला। तीन स्कैल्प बढ़िया सुबह हुए, उसके बाद मार्केट बिल्कुल भी अच्छा नहीं था, तो ज़्यादा कुछ काम हुआ भी नहीं। प्रॉफिट की बात करें, लॉस की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो मेंबर्स का प्रॉफिट लॉस आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं मार्केट के बारे में। तो हमने बात की थी मार्केट बहुत ही जल्द फोर्टी नाइन थाउजेंड आ जाएगा, मार्केट ने आज फोर्टी नाइन थाउजेंड को टच कर दिया। अब हमारा नेक्स्ट बड़ा टारगेट है पचास हज़ार, जो बहुत ही जल्द आपको देखने को भी मिलेगा। अब बात यह है कि मार्केट में आज हुआ क्या, तो वो बात कर लेते हैं। मार्केट ने कैसे लोगों को फंसाया। तो देखो मार्केट हमारा ओपन यहाँ पर होता है, पहली ही कैंडल में पूरा गैप फिल हो जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद अगर आप देखोगे तो धीरे धीरे यहाँ पे सपोर्ट बनता है, जिसको ये पहले से पता होगा, जिसने कल वीडियो देखी होगी, जिसने ये लेवल्स को देखे होंगे, उसको ये चीज़ पता होगी। यहाँ से ये देख सकते हो मार्केट मूव करता हुआ अपने रेजिस्टेंस पे जाता है, ठीक है, जो कि आपको पता होना चाहिए था मेरे हिसाब से। और उसके बाद ये एक साइडवेज जोन है और आप देख सकते हो कि मार्केट पूरा दिन इस साइडवेज जोन में रहता है। हमने जो सुबह काम किया था वो हमारा इस टाइमिंग में काम हो गया था पूरा, ठीक है। उसके बाद मार्केट ने कुछ खास मौके दिए नहीं, एक आध मौका दिया जो अच्छा खासा मौका नहीं था, ओके ओके ही था। जो एक बजे के बाद मार्केट में देखो क्या हुआ, नोटिस करो, <clears throat> एक बड़ी कैंडल साइडवेज, एक बड़ी कैंडल रिवर्स, एक बड़ी कैंडल साइडवेज। ये लास्ट के टाइम में फॉल किया, लेकिन यहाँ पे प्रीमियम बड़ा नहीं है, जिस तरीके से आपको लग रहा है ना बड़ा फॉल आया। आप प्रीमियम का चार्ट जाके देखोगे आपको समझ में आएगा। <coughs> यहाँ पे देखो ब्रेकआउट करने की कोशिश फेल, यहाँ पे लोगों का ट्रैप, यहाँ पे लोगों का ट्रैप, तो आज के दिन में यही हुआ है, लोगों ने अच्छा खासा यहाँ पे लॉस किया होगा। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट डे, हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है 49,050, ठीक है, जिधर से मार्केट एकदम से नीचे आया है लास्ट के टाइम में, और हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है 48,800। ये जब तक दो लेवल ना निकले, ये आपका नो ट्रेडिंग जोन मार्क कर लो, ठीक है, आपके लिए बेहतर रहेगा अगर आप इस जोन के अंदर काम नहीं करेंगे तो, ठीक है। मार्केट इतना भी अच्छा नहीं है, देखो पिछले दो दिन से काफ़ी ज़्यादा साइडवेज है, ठीक है, उससे पहले देखो साइडवेज था, उससे पहले रैली किया, ठीक है। तो मार्केट यही है, एक दिन रैली करता है, दो दिन साइडवेज हो जाता है, तो आप इससे थोड़ा बच के रहें तो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। लेट्स सी फ्राइडे को कैसा मूव रहता है कैसा नहीं, उसके अकॉर्डिंग जो ट्रेड्स बनेंगी वो टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। आपको स्कैल्पिंग दी थी मैंने आज के दिन में 49,000 के ऊपर, जो कि हमारा इस एरिया में आया है, मॉर्निंग में आना चाहिए तभी वो वैलिड होता है, अदरवाइज़ नहीं होता है। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है मेरे से पूछ सकते हो। Thank you so much.